एक विशाल लिविंग रूम के अंदर HanYang एक सोफे पर बैठा हुआ था और प्रोग्रामिंग डेटा वाली कुछ फाइलों को पढ़ रहा था। वह वर्तमान में एक कॉलेज जूनियर था, जिसने अपने खाली समय में थोड़ी अतिरिक्त नकदी कमाने के लिए कुछ छोटे प्रोग्रामिंग प्रोजेक्ट भी लिए, क्योंकि छात्रवृत्तियाँ उपलब्ध होने के बावजूद वह एक छोटी राशि अलग रखना चाहता था जिसे बाद में उसके पास भेजा जाएगा। दादाजी। इस बार वह जिस प्रोजेक्ट पर काम कर रहा था वह एक विदेशी व्यापार वेबसाइट थी। यह एक नई साइट थी, हालाँकि इसे पहले किसी और द्वारा डिज़ाइन किया गया था, और दुख की बात है कि इसकी कार्यक्षमता के विभिन्न पहलू अभी भी अधूरे रह गए थे। ये अधूरे हिस्से थे जिन पर HanYang अब सुधार लागू कर रहा था। वह दोनों पैरों को मोड़कर बैठा था, उसकी गोद में कंप्यूटर था और उसकी उंगलियाँ कीबोर्ड पर थिरक रही थीं। उनकी थोड़ी लंबी बैंग्स के कारण, जो अक्सर उनकी दृष्टि में बाधा डालती थीं, मुद्रित डेटा फाइलों से एक लंबी पेपर बाइंडर ली गई थी, जिससे उन्हें उन घुमावदार स्ट्रैंड्स को जकड़ना पड़ता था। कोड लिखते समय HanYang पूरी तरह से मंत्रमुग्ध हो गए। वह इस काम में इतना तल्लीन हो गया कि उसे पता ही नहीं चला कि कब कोई दरवाज़ा खोलकर कमरे में दाखिल हुआ। HeLianQing ऐसा दृश्य देखने के लिए लौट आया। HanYang के चेहरे के किनारे पर हल्की रोशनी पड़ी, जिससे उसके पूरे शरीर में एक हल्की हवा फैल गई, जो कि उनके पिछले टकरावों के दौरान उसकी ठंडी और जिद्दी छवि के बिल्कुल विपरीत थी। उसके द्वारा पहनी गई हेयर क्लिप ने भी उसके व्यवहार में बचकानापन जोड़ने का काम किया। तो इस HanYang के कारण HeLianQing को अपनी गतिविधियों को हल्का करने की आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि दूसरा व्यक्ति अभी भी उसकी वापसी से अनजान था। वास्तव में उसका दिमाग पहले की तरह अभी भी अपने स्वयं के मामलों पर बहुत अधिक केंद्रित था। जैसे ही HanYang के हाथ दूर जा रहे थे, कीबोर्ड पर हल्की थपथपाहट की आवाज़ पूरे लिविंग रूम में गूंज रही थी। इस प्रकार जब तक HeLianQing ने उसकी ओर चलना शुरू नहीं किया, तब तक उसने अंततः कोई प्रतिक्रिया नहीं दिखाई। HanYang की उंगलियाँ अचानक रुक गईं, फिर उसने उस आदमी को देखने के लिए अपना सिर उठाया, जो तब तक उसकी ओर चल चुका था। इस समय उसके पास था। इस दूसरे व्यक्ति ने सफ़ेद शर्ट के साथ साथ थोड़ी ढीली टाई पहनी थी, जिसमें उनकी पहली मुलाकात के दौरान मौजूद कठोरता का अभाव था। अब केवल वह सुंदर और उसमें अतिरिक्त भावनाओं की कमी को देखते हुए काफी गंभीर चेहरा बस उसे देख रहा है। HanYang की भौहें सिकुड़ गईं, सूक्ष्म कृत्य से बमुश्किल दिखाई देने वाली झुर्रियां पैदा हुईं। लगातार दो हफ्तों तक उस आदमी के कहीं नजर न आने से उसे इस हद तक आराम मिल गया था कि वह अपनी मौजूदा परेशानी को भूल गया था। अनुपस्थिति ने उन्हें इस बात की भी पूरी तरह से उपेक्षा करने की अनुमति दी कि उनका वर्तमान निवास उनका अपना नहीं था, बल्कि उनकी आंखों के सामने अब HeLianQing नाम का अपार्टमेंट था। और वह HanYang इस आदमी की अनुबंधित पत्नी थी।
ईमानदारी से कहूँ तो, यदि हो सके तो वह वास्तव में उन शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहेगा। हालाँकि HanYang की हरकतें काफ़ी सूक्ष्म थीं, उसके बैंग्स को ढके बिना HeLianQing की आँखें सीधे उसके चेहरे पर टिक गईं, जिससे दूसरे आदमी के लिए उसकी भौहों पर नज़र डालना बहुत आसान हो गया। उस आदमी की ठंडी, कठोर विशेषताएँ भी सिकुड़ गईं। इस स्थिति से यह स्पष्ट था कि HanYang को बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि वह इस दिन वापस आएगा। व्यापारिक यात्रा से पहले उन्हें HeLianQing की वापसी की तारीख स्पष्ट रूप से बता दी गई थी। आखिरकार दोनों पक्षों को इस नए रिश्ते के अनुकूल होने का अवसर देने के साथ साथ उसे अपनी भावनाओं को ठीक से व्यवस्थित करने के लिए अलग समय दिया गया था। या क्या ऐसा हो सकता है कि HanYang शुरू से ही HeLianQing के अस्तित्व के बारे में पूरी तरह से भूल गया हो? हाँ हाँ, उस राक्षस के अनुकूल। दो लोग, एक खड़ा, एक बैठा, कोई दूसरे से एक शब्द भी नहीं कह रहा, यहाँ तक कि कुछ देर बाद कीबोर्ड की आवाज़ भी गायब हो गई, माहौल कुछ अजीब सा हो गया नजर आया। इस तरह की आमने सामने की बैठकें हमेशा खामोश रहती थीं। दूसरे व्यक्ति द्वारा अपनाए गए कृपालु रवैये ने HanYang को थोड़ा असहज कर दिया। एक लंबे विराम के बाद HanYang ने, हालाँकि थोड़ा झिझकते हुए, बोलना शुरू किया, आप वापस आ गए। उस क्षण उस वाक्य को कहते हुए उसने फिर दूसरे व्यक्ति की ओर देखा जिसकी आँखों में उपहास चमक रहा था। देखो संप्रेषित, बस एक के रूप में एम्बुलेट स्क्रीन होगा, संदेश, अगर मैं वापस नहीं आया तो आपको क्या लगता है कि आप क्या देख रहे हैं, एक भूत। HanYang को पसीना आने लगा। कुछ सेकंड बाद HeLianQing ने बेरुखी से जवाब दिया, हाँ। समय कितनी जल्दी बीत जाता है। HanYang अंदर ही अंदर कराह उठा, आह भरते हुए समय गुजार रहा था। जब HeLianQing ने देखा कि HanYang ने प्रश्न पूछना समाप्त कर लिया है तो वह थोड़ा अवाक रह गया। फिर अपनी आवाज में नाराजगी जाहिर करते हुए उन्होंने पूछा, ऐसा नहीं लगता कि आप चाहते थे कि मैं वापस आऊं, है ना? ये सच था। नहीं, HanYang ने फुसफुसाकर कहा। इससे पहले कि उसने देखा कि दीवार पर लटकी घड़ी में शाम के नौ बज चुके थे, उसे ये भी ख्याल आया कि उस आदमी को हवाई अड्डे से लौटने में कम से कम एक घंटा लगा होगा, इसलिए ये सोचकर कि शायद उसने अभी तक खाना नहीं खाया है, उसने पूछा, क्या तुमने खाना खाया? उस लड़के को देखते हुए जिसने उस क्लिप के कारण अपनी बैंग्स को ऊपर उठाया था, उसका माथा विचारशील भौहों की एक जोड़ी को प्रकट करने के लिए खुला था। HeLianQing की अपनी भौहें थोड़ी ढीली हो गईं क्योंकि उसके पतले होंठों ने एक ही शब्द उगल दिया, नहीं।
HanYang ने देखा, HeLianQing के पैरों के पास एक छोटा सूटकेस रखा था, यह अनुमान लगाते हुए कि वह संभवतः सीधे विमान से आया है और कुछ सेकंड तक झिझकने के बाद उसने पूछा, यदि आप बुरा न माने तो फ्रिज में अभी भी कुछ सामान है, तो क्या मैं आपके लिए कुछ खाने के लिए ला सकता हूँ? HeLianQing ने एक शब्द भी नहीं कहा और उसने HanYang की ओर देखा जैसे कि वह इस पर विचार कर रहा हो। HanYang, जिसने ये देखा, अब अपने लिए कुछ खाना मंगवाने के लिए फ़ोन करना चाहता था, लेकिन इससे पहले कि HanYang कुछ बोल पाता, HeLianQing ने उसकी ओर देखा और फिर सिर हिलाया और कहा, मैं स्नान करने जाऊंगा, और फिर अपना सूटकेस अपने साथ बेडरूम में ले गया। फिर HeLianQing की पीछे हटती आकृति को देखकर HanYang को अचानक याद आया कि ठीक दो सप्ताह पहले क्या हुआ था। सी एम सी शून्य दो सी एन अनुवाद। अध्याय दो। प्राथमिक विद्यालय के दिनों से लेकर हाई स्कूल स्नातक होने तक HanYang एक बार भी अपने माता पिता से नहीं मिले थे। पंद्रह साल पहले एक रात उसे एक छोटे शहर में छोड़ दिया गया था और बाद में एक दयालु बूढ़े व्यक्ति ने उसे गोद ले लिया था। उस समय बूढ़ा आदमी उस छोटे लड़के को अपने साथ अपने गांव ले गया। उसने बच्चे को अपना पोता बताया और उसके बड़े होने तक उसे पालने के लिए अकेले ही संघर्ष करता रहा। वह HanYang अभी पाँच वर्ष का भी नहीं हुआ था कि उसे त्याग दिया गया। उस रात बारहवें चंद्र मास के ठंडे दिनों ने उसे लगभग ठंड से मौत के घाट उतार दिया था। उस समय वहां मौजूद एक व्यक्ति ने कहा कि जब दादाजी ने उसे उठाया था तो वह इस हद तक जम गया था कि उसके पूरे शरीर का रंग बदल गया था। वह एक कोने में पड़ा हुआ था, यहाँ तक कि कंपकंपी भी पैदा नहीं कर पा रहा था। बाद में छोटे लड़के को ठीक होने में और एक बार फिर बोलना सीखने में लगभग आधा साल लग गया। दुख की बात है कि इस अनुभव ने इस बच्चे पर एक प्रतिकूल प्रभाव भी छोड़ा, जहां अगर सर्दी होती या मौसम गीला होता तो उसके दोनों पैरों में दर्द होने लगता। प्राथमिक विद्यालय के दौरान पांचवें वर्ष में दादाजी ने HanYang को अपने अतीत के बारे में बताया था। उन्हें पता चला कि वह उनके दादा का जैविक पोता नहीं है और साथ ही उन्हें गोद लिया जा रहा था। तो उस समय जब HanYang ने देखा कि उसके आसपास अन्य बच्चों के माता पिता थे जो उनकी देखभाल करते थे, उसे भी आश्चर्य हुआ कि उसके अपने माता पिता कैसे थे, लेकिन अपने परित्याग के समय इतनी कम उम्र में होने के कारण वह पहले ही उनकी शक्ल सूरत को भूल चुके थे।
जब वह बड़ा हुआ तो HanYang ने भी उन्हें ढूँढने के बारे में सोचा, लेकिन जब वह वास्तव में बड़ा हुआ और बाद में उसे अपनी परिस्थितियों का अर्थ समझ में आया, तो उसे अब ऐसा कोई विचार नहीं था। अपने शांत और आरामदायक जीवन को नष्ट नहीं करना चाहते थे। साथ ही इससे भी महत्वपूर्ण बात, उस व्यक्ति को नहीं छोड़ना चाहते थे जिसने उसे बड़ा करने के लिए संघर्ष किया था। यही उसके कारण थे, यहाँ तक कि उन्हें अपने दादा का भी कहा जाता था, बूढ़ा आदमी। माता पिता को कैसा होना चाहिए, HanYang ने एक किताब से सीखा, वे उन दो लोगों की तरह नहीं थे जिन्होंने उसे बर्फ और बर्फ की दुनिया में फेंक दिया था। माता पिता के बिना भी उसे अभी भी अपने दादाजी से प्यार मिलता था, वह प्यार जो दूसरों को दिए गए प्यार से कम नहीं था। कॉलेज प्रवेश परीक्षा के परिणामों में HanYang को अपने प्रांत के सभी उम्मीदवारों में पहला स्थान मिला। उन्होंने जिन कई स्कूलों में ऑलिव शाखाएँ भेजी, उनमें से उन्होंने एल यूनिवर्सिटी को चुना क्योंकि उनमें उनकी अन्य सभी पसंदों में से सबसे अच्छी स्थितियाँ थीं। उनकी योजना सरल थी, परीक्षा में अच्छा प्रदर्शन करो, एक अच्छे विश्वविद्यालय में दाखिला लो, अपनी किताबें अच्छी तरह से पढ़ो, फिर एक अच्छी नौकरी ढूंढो जिससे वह अपने दादाजी के पास जा सके और उन्हें भी बेहतर जीवन जीने का मौका मिले। विश्वविद्यालय में प्रवेश के बाद HanYang ने कंप्यूटर विज्ञान में पढ़ाई की। द्वितीय वर्ष में उन्होंने धीरे धीरे उन लोगों के लिए बेचने के लिए कार्यक्रम लिखना शुरू कर दिया जिन्हें उनकी ज़रूरत थी या निजी वेबसाइट चाहने वालों से कुछ काम लिया। कुछ पैसे कमाने के साथ साथ उन्होंने उन नौकरियों से बहुत अनुभव भी प्राप्त किया और अगर ऐसी प्रगति जारी रही तो बाद में जल्दी स्नातक होने के बाद उसे एक अच्छी नौकरी मिल सकती थी। लेकिन उसके माता पिता कहे जाने वाले दो लोगों ने सब कुछ अस्त व्यस्त कर दिया। इससे पहले HanYang ने कभी नहीं सोचा था कि वह उन माता पिता से मिलेंगे जिनसे वह कभी नहीं मिले थे। फिर भी अब वर्तमान में उसके सामने वे लोग जिन्होंने उसे जन्म दिया, दोनों घुटनों पर थे और आँसू बहा रहे थे। उनके चेहरों को देखकर पाँच साल की उम्र में HanYang की यादों में उनकी कोई छाप नहीं थी। उससे पहले के दोनों ने जब वह बीमार था तो उसकी देखभाल नहीं की, उसकी देखभाल नहीं की, उसे स्कूल से नहीं उठाया, नहीं जब वह चिढ़ाने वाले सहपाठियों के साथ हाथापाई और झगड़े में पड़ गया तो वे उसके पक्ष में आए, उनके आसपास न होने के बारे में। उन्होंने व्यवहारिक रूप से उसके जीवन में अपना कोई भी निशान नहीं छोड़ा था। उसने फिर से जो पहला शब्द सीखा वह दादा था, न माँ न पिता, जैसा कि कोई भी बच्चा सीखता है।
पहले HanYang हमेशा सोचता था कि शायद उसके माता पिता को किसी प्रकार की कठिनाई का सामना करना पड़ा, जिसके परिणामस्वरूप उसे छोड़ दिया गया। उसने ये भी सोचा कि शायद वे उसे ढूँढने वापस आएँगे और उससे कहेंगे, बेटा, हम तुम्हारे माता पिता हैं, अब से हम तुम्हारी देखभाल करेंगे। तो असल में उनके विचार पूरी तरह गलत नहीं थे। आखिरकार कोई उसे ढूँढने आया था। सिवाय इसके कि कोई गर्मजोशी भरी फुसफुसाहट नहीं थी, कोई स्नेह का प्रदर्शन नहीं था और कोई आलिंगन नहीं था जिसका वह इतने लंबे समय से इंतजार कर रहा था। चूंकि जो लोग उसे ढूँढने आए थे, वे केवल उसके माता पिता ही नहीं थे, बल्कि उनके ऋणदाता भी थे। HeLianQing. बिना किसी चेतावनी के और एक अप्रतिरोध्य मुद्रा के साथ, यह उदासीन और सख्त दिखने वाला आदमी उसके जीवन में आ गया। उस आदमी ने बकाया राशि का बिल उसके सामने फेंक दिया, जिस पर उसके माता पिता के नाम के हस्ताक्षर काले और सफ़ेद रंग में दिन की तरह स्पष्ट थे। इससे पहले कि वह कृपापूर्वक कहता, HanYang, क्या ये था? आज से आप मेरी हैं, आप HeLianQing की हैं। जो दोनों उसके जन्मदाता होने का दावा कर रहे थे, उन्होंने अपराधबोध और दुख के साथ माफी मांगी। धीरे धीरे उसे इस बात का कारण समझ में आ गया। उन पर HeLianQing का बड़ा कर्ज बकाया था और उसकी आंखों के ठीक सामने ऋणदाता ने उसे संपार्श्विक के रूप में ले लिया। HanYang उनसे कभी नहीं मिले थे, इसलिए स्वाभाविक रूप से उन्हें उनके द्वारा कहे गए हास्यास्पद शब्दों पर विश्वास नहीं हुआ। डीएनए तुलना के बाद उपरोक्त सभी जानकारी सत्य साबित होने पर ही उन्होंने इसे स्वीकार किया। HeLianQing की ओर देखते हुए उन्होंने पूछा, अगर मैं असहमत हो तो क्या होगा? कठोर आदमी सोफे पर बैठा था, उसकी आंखों के कोने से भी उसकी निगाहें टिकी हुई थीं। उसने HanYang को एक सेकंड के लिए भी नहीं छोड़ा। उनकी प्रतिक्रिया हो से शुरू हुई। इससे पहले उन्होंने कहा, तो ठीक है, इसके बजाय कानूनी प्रक्रिया अपनाएं। कानून के मुताबिक कर्ज की इतनी बड़ी रकम उन दो लोगों को जेल भेजने के लिए काफ़ी थी। HanYang अचंभित होकर उस पल में लगभग बेहोश हो गया था, लेकिन HeLianQing के अगले शब्दों ने उसे मजबूती से पकड़ लिया। बेशक, भले ही उन्हें जेल भेज दिया जाए, फिर भी उन्हें भुगतान करना होगा। ये कहने के बाद उसकी आंखें धीरे से उठीं। उसने बोलने से पहले HanYang की ओर देखा, यदि आपको ये पसंद नहीं है तो मुझे लगता है कि कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो आपके लिए ये करने को तैयार होगा। जब वह बोल रहा था तो उसकी उन आंखों में कोई भावना नहीं थी। उन्होंने HanYang को ठंडक पहुंचाई।
दूसरा व्यक्ति जो इसकी देखभाल खुद करेगा, वह व्यक्ति कौन हो सकता है, ये जानने के लिए उसे ज़्यादा देर तक सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ी कि वह कौन है। उस जोड़े ने, जिन्हें उसके जैविक माता पिता कहा जा सकता है, रोते हुए HanYang का हाथ थाम लिया और कहा कि उनके पास उसे छोड़ने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। उन्होंने कहा कि उन्हें एक कोने में ले जाया गया, जहां अगर वे उसे पालते तो उसके भोजन और आश्रय की भी गारंटी नहीं थी। इसके अलावा, यदि उसे उस छोटे शहर में नहीं छोड़ा गया होता, तो वह आज यहाँ नहीं होता। दोनों के चेहरे फूट फूट कर रोने लगे। HanYang की आंखें धुंधली हो गईं। वह केवल उन्हें ये कहते हुए हल्की सी आवाज़ सुन सका कि उन्हें खेद है। साथ ही वे उससे उन्हें माफ़ करने की भीख मांग रहे थे। उन्होंने कहा, उन्होंने उसे जन्म दिया और चाहे कुछ भी हो, वे अब भी उसके जैविक माता पिता हैं। उन्होंने कहा, HeLianQing एक अच्छा इंसान था जो उसके लिए अच्छा होगा, और HeLianQing के साथ रहना उसके वर्तमान जीवन की तुलना में बेहतर होगा। उन्होंने उसी समय बहुत कुछ कहा। बात सिर्फ इतनी थी कि HanYang अब नहीं सुन रहा था। इसके बजाय उसने उस छोटे शहर में अपने दादाजी के बारे में सोचा, जिन्होंने उसे पढ़ना, लिखना और शतरंज खेलना सिखाया था। दादाजी, जियोयांग, यदि आपके माता पिता आपको ढूंढ लेते हैं तो उन्हें दोष न दे, शायद उनके पास वही करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था जो उन्होंने किया। हाँ, उनके पास कोई विकल्प नहीं था। वह व्यक्ति जो उनके चरणों में झुका, जो उनके पिता कहलाते थे, रोते हुए उनसे बोले, मुझे क्षमा करें, हमारे पास और कोई विकल्प नहीं था। माता पिता का कर्ज एक बच्चा चुकाएगा। सचमुच कोई विकल्प नहीं था। ये बताने में असमर्थ कि उसके दिल में क्या भावना उमड़ रही थी। HanYang लंबे समय तक चुप रहा, जब तक कि HeLianQing अधीर नहीं हो गया। फिर उसने, HanYang ने, धीरे धीरे अनुबंध पर अपना नाम हस्ताक्षरित किया, इस प्रकार अपने माता पिता का ऋण रद्द कर दिया। एक क्षण पहले उसे इतना कुछ महसूस नहीं हुआ था, लेकिन उसके नाम पर हस्ताक्षर करने के बाद दूसरे क्षण में अपेक्षित एक दशक की भावना और पारिवारिक प्यार गायब हो गया था और अब HanYang उसके दिल के भीतर केवल भय महसूस कर रहा था।
भले ही वह पाँच साल की उम्र में मुश्किल से ही चीज़ें याद कर पाता था, लेकिन किसी ऐसे व्यक्ति को याद न करना जिसने आपके गाल पर चूमा हो या आपको हवा में उठा लिया हो, यह अनसुना है। जल्द ही वे धुंधली यादें उस पल में अचानक स्पष्ट हो गईं उसकी आँखों के सामने। उसके माता पिता के चेहरे मिलते जुलते थे, लेकिन बहुत जल्द दर्पण में फूलों की तरह या पानी में प्रतिबिंबित चंद्रमा की तरह बन गए, एक भ्रम। उन वर्षों पहले की उस ठिठुरन भरी सर्दी का एहसास वापस आ गया, साथ ही उस कोने में सिकुड़ने के बाद उन ठंडी हवाओं के कारण उसके शरीर को कैसा महसूस हुआ, इसकी भावना भी वापस आ गई। धीरे से उसने अपने कपड़े खींच रहे दो लोगों को खींचकर उठाया और उन्हें देखते हुए कहा, मुझे जन्म देने के लिए धन्यवाद, लेकिन इतने सालों में भी तुम अभी भी मेरी तलाश में नहीं गए थे और अब भी तुमने मुझसे नहीं पूछा है, क्या मैं ठीक था? क्या तुमने ये भी नहीं सोचा था कि जब तुमने मुझे उस समय वहाँ छोड़ा था तो मैं जमकर मर गया होगा? अपने माता पिता के चेहरे पर शर्म और पश्चाताप को उनके कर्ज चुकाने से राहत में बदलते देखकर उसे अचानक कुछ हद तक हास्यास्पद, साथ ही कुछ हद तक दुख भी महसूस हुआ। दो लोगों के हाथों पर अपनी पकड़ ढीली करते हुए उसके मुंह के कोनों ने मुस्कुराहट प्रकट करने के लिए खुद को खींच लिया। उन्हें देखते हुए वह बोला, प्रत्येक अक्षर का उच्चारण धीरे धीरे और स्पष्ट रूप से किया गया। चूंकि तुम्हें इस समय मेरी तलाश में आने की कोई इच्छा नहीं थी, इसलिए अब से भी मेरी तलाश में मत आना। आज के बाद से कोई इच्छा नहीं है। आप दोनों में से किसी एक के साथ मेरे बीच किसी भी तरह का रिश्ता नहीं है। अब जबकि उसने खुद को बेच दिया था, HanYang ने नहीं सोचा था कि वह अपना जीवन पहले की तरह जी पाएगा। शुक्र है HeLianQing उसे उसी दिन नहीं ले गया। इसके बजाय उसने उसे अपने शयनगृह में अपना सामान पैक करने की अनुमति दी और बाद में किसी और को उसे लेने के लिए बुलाया। उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा, वह HanYang के दैनिक जीवन को सीमित करने के लिए प्रतिबंध नहीं लगाएंगे और HanYang हमेशा की तरह अपनी सभी कक्षाएं ले सकते हैं। जब दूसरे के स्थान पर रहने के बाद दूसरा दिन बीत गया, तो HeLianQing एक व्यापारिक यात्रा पर बाहर चला गया, जिससे दोनों के पास एक दूसरे के साथ रहना सीखने के लिए बिल्कुल भी समय नहीं था।
जाने से पहले आदमी ने HanYang पर एक नज़र डाली। उसके थोड़े स्तब्ध रूप को देखकर HeLianQing ने ठंडे स्वर में कहा, अपनी भावनाओं को सुलझाएं, मैं वापस लौटने पर मरी हुई मछली जैसा चेहरा नहीं देखना चाहता। एक बात याद रखें, मैं हूं तुम्हारा पति बनना, तुम्हारा दुश्मन नहीं। उन शब्दों को सुनकर HanYang के मुंह के कोने अंदर की ओर खींच गए, जिससे उसका चेहरा भावशून्य हो गया और उसने कहा, ध्यान रखना। HeLianQing के चले जाने के बाद HanYang अक्सर किसी अजनबी के घर में रहने का अभ्यस्त महसूस करने के बावजूद मूल रूप से आराम से रहते थे। आखिरकार वह इस समय घर में अकेला ही था। अगले दो हफ्तों में उसे परिस्थितियों को वैसे ही स्वीकार करना होगा जैसे वे हैं और धीरे धीरे भूल जाना होगा कि इस घर का मालिक HeLianQing नामक वह व्यक्ति है। यानी आज तक जब HeLianQing वापस लौटे। सी एम सी शून्य तीन सी एन अनुवाद। अध्याय तीन। अपना स्नान समाप्त करने के बाद HeLianQing HanYang को देखने के लिए बाहर आया। एक बार फिर अपनी मूल स्थिति में कुछ लिखते हुए उसके बालों को बांधने वाली क्लिप पहले ही हटा दी गई थी। उसमें पहले जो बचपना था वह अब नहीं रहा। एक बार फिर वह उसी सतर्क व्यक्ति में बदल गया जैसा वह तब था जब वे पहली बार मिले थे। खाने की मेज़ पर अभी भी गरम गरम अपना खाना रखा। प्रसार में अंडा, तले हुए चावल और साग के साथ साथ सोयाबीन पेस्ट में मिश्रित खीरे की एक तश्तरी थी। उनके बगल में गर्म चिकन सूप का एक कटोरा था और साथ ही मटर और गाजर के साथ अंडे तले हुए चावल भी थे। अकेले रंग को देखते हुए ये सब काफ़ी अच्छा लग रहा था। खाने की मेज पर सजाए गए उन प्रकार के साधारण व्यंजन असाधारण रूप से गर्म और सुगंधित दिखाई देते हैं, जिससे आदमी के चेहरे पर पहने जाने वाले मूल रूप से ठंडे चेहरे नर्म हो जाते हैं। दो कौर सूप पीने के बाद उसके करता था जब तक कि उसके दादाजी उसे भोजन के लिए घर लौटने के लिए नहीं बुलाते थे। अब उनकी युवावस्था का वह सपना धुंधला हो गया था। दादाजी बूढ़े और भूरे हो गए थे और पेंग जियाओजी, जो उनके बड़े होने पर उनके साथ थे, का भी निधन हो गया था। अपनी बाहें फैलाकर और फिर अपनी आंखें मलते हुए HanYang ने तिरछी नजरें झुका लीं और वह उन अंधों की ओर देखने लगा, जहां से चकित भाव लिए हुए तेज रोशनी चमक रही थी।
अभी अभी जागे तो वह थोड़ा भ्रमित थे, हालाँकि पूरी तरह सचेत होने से पहले कुछ सेकंड के लिए अचंभे में रहना उनके लिए असामान्य बात नहीं थी। उसकी आत्मा वापस आने के बाद वह HeLianQing के लटकते हुए सिर को अपनी ओर घूरते देखकर स्तब्ध रह गया, अवाक और इस तथ्य को देखकर कि वह वर्तमान में दूसरे आदमी के पेट पर लेटा हुआ था। उनमें से प्रत्येक की निगाहें एक दूसरे से मिली। जल्द ही HanYang को शर्मिंदगी महसूस हुई और वह असमंजस में था कि वास्तव में ये स्थिति कैसे उत्पन्न हुई। HeLianQing के लिए जिस क्षण उसने HanYang को अपनी आंखें मलते हुए देखा, उसे तुरंत पता चल गया कि छोटा आदमी जाग गया है। उसकी प्रतिक्रिया देखने के लिए उत्सुकता से इंतजार करने के बाद उसने पाया कि जब HanYang ने आगे देखा तो उसके चेहरे पर एक खाली भाव था। चेहरे पर अपनी वर्तमान स्थिति में कोई भी भावना प्रदर्शित नहीं हो रही थी और न ही उसने एक शब्द भी बोला। HeLianQing ने यह भी देखा कि HanYang, जो अप्रत्याशित रूप से बिस्तर से उठने लगा था, रुक गया था। HeLianQing ने मन ही मन सोचा, HanYang का उसे एकटक घूरना बेहद प्यारा था। मुझे माफ करे। HanYang जल्दी से अपने शरीर से उतर गया। वह नहीं जानता था कि HeLianQing कितनी देर तक जाग रहा था, या क्या वह पिछली रात से ऐसे ही सो रहा था, क्या वह सारा समय ऐसी मुद्रा में बिताकर काफी थक नहीं गया होगा। माफी मांगते समय वह अपने सपने के बारे में आश्चर्यचकित होने से खुद को नहीं रोक सका, जहां वह स्पष्ट रूप से पेंग जियाओजी को गले लगा रहा था, और वास्तव में वह HeLianQing के ऊपर कैसे पहुंच गया, उसे गले लगाते हुए। केवल इतना ही नहीं, बल्कि यह भी कि उस आदमी का बुरा स्वभाव जियाओजी जितना अच्छा नहीं होगा। नई आज़ादी के साथ HeLianQing ने अपने कठोर कंधे की मालिश की उसे आराम से सोने की अनुमति देने के लिए। उसने कहा, हमेशा की तरह जल्दबाजी में पीछे हटने से पहले अन्य लोग उसके साथ बड़ा अभिशाप वन मानने के लिए उठ खड़े होंगे। टीसीएच वह अभी तक भागा नहीं है। हो। HeLianQing को अपने कंधे रगड़ते हुए देखकर HanYang ने अनजाने में कहा, मेरा ऐसा करने का इरादा नहीं था, क्या आप ठीक हैं? तुरंत HeLianQing का हाथ रुक गया। उसने HanYang की एक झलक पाने के बाद कार्रवाई को कम करने की कोशिश में तुरंत कम रगड़ना शुरू कर दिया। मैंने कभी भी ऐसा कुछ होने की उम्मीद नहीं की थी, कल तो तुमने अभी भी मुझसे दूरी बनाए रखी थी। HanYang के पास ये जानने के लिए कोई शब्द नहीं थे कि HeLianQing हमेशा की तरह उस पर चुटकी नहीं ले रही थी। टू रजाई उठाकर HeLianQing बिस्तर से उतर गया और कपड़े बदलने के लिए अपनी अलमारी की ओर गया। पीछे मुड़कर उसने देखा कि HanYang अभी भी बिस्तर पर बैठा है। मैं स्नान करने जा रहा हूँ, तुम्हें अपने आप को साफ कर लेना चाहिए ताकि हम खाने के लिए कुछ ले सकें। क्या आप आमतौर पर सुबह सुबह नहाते हैं? थ्री HanYang ने अन्यमनस्कता से पूछा। जैसे ही शब्द उसके होठों से निकले, उसे अपने सवाल पर पछतावा हुआ। उसने उस आदमी के चेहरे की ओर देखा। जैसा कि अपेक्षित था, बिल्कुल परिचित, उपहासपूर्ण अभिव्यक्ति उभर रही थी। आपने जो लार मेरी आंत पर छोड़ी है, उसे मैं धोने जा रहा हूँ, HeLianQing ने बाथरूम जाने से पहले कहा। उसने कहा कि वह मेरी लार साफ करने जा रहा है।
दरवाज़ा बंद होने के तुरंत बाद HanYang ने अपने मुंह के कोनों को पोंछा और तब महसूस किया कि वे वास्तव में सूखे थे। इतनी तीखी जबान, HanYang ने अपने दिल में अफसोस जताया। दोपहर के भोजन के दौरान HeLianQing को एक फ़ोन आया। फ़ोन करने वाले को हेलियन कहकर संबोधित किया गया लाओ येजी, जैसा कि HeLianQing के दादाजी। HanYang भले ही व्यक्तिगत रूप से हेलियन लाओ येजी को नहीं जानते थे, फिर भी वे जानते थे कि इस सिटी के कॉर्पोरेट क्षेत्र में लाओ येजी का कितना प्रभाव था। ये बूढ़ा आदमी अपने दादाजी से बिल्कुल अलग था, इसलिए अपने दिल में वह इस तथ्य पर थोड़ा घबराए बिना नहीं रह सका। हालांकि उसने उन भावनाओं को अपने चेहरे पर प्रकट होने से रोक दिया क्योंकि उसने अपना सिर नीचे कर लिया और चुपचाप खाना खाता रहा। हाँ, HeLianQing ने फ़ोन करने वाले से कहा। फिर उसकी नज़र उस तंग होंठ वाले छात्र की ओर चली गई जिसने अभी तक एक शब्द भी नहीं कहा था। इत्मीनान से कहने से पहले, मैं आपकी पोती को अपने साथ वापस ला रहा हूँ। HanYang की चॉपस्टिक एक पल में बंद हो गई, उसकी अभिव्यक्ति स्थिर हो गई। HeLianQing के होठों के कोने थोड़ा ऊपर उठे और उसने अपना फ़ोन काटने से पहले कुछ और वाक्य जोड़े। उपकरण को अपने बगल में रखते हुए उसने HanYang की ओर देखा। मेरी अपेक्षा के विपरीत आप काफ़ी शांत लग रहे हैं। उनका स्वर न तो नर्म था और न ही सख्त, इसका मतलब समझने में असमर्थ। HanYang ने उससे आमने सामने मिलने के लिए अपना सिर उठाया। अगर मैं शांत नहीं हूं तो क्या आप मुझे वापस जाने देंगे? आप क्या सोचते हैं? HeLianQing ने पूछा। ऐसे प्रश्न का उत्तर देना असंभव था। HanYang को पहले से ही पता था कि उसने कल रात जो देखा और HeLianQing ने जो कहा, वह इस अवसर से पीछे नहीं हट पाएगा। इसके अलावा HeLianQing ने पहले जो कहा था वह वास्तव में गलत था। ऐसा नहीं था कि वह घबराया हुआ नहीं था, बस इतना था कि अगर वह घबराया हुआ था तब भी इसके बारे में कुछ नहीं किया जा सकता था, सिवाय एक समय में एक कदम उठाने के। क्या मुझे आने पर कोई उपहार नहीं खरीदना पड़ेगा? HanYang ने कार में पूछा। आखिरकार यह उनसे पहली बार मिल रहा था। यदि वह अपने साथ कुछ भी नहीं लाता तो ये बहुत ही अशोभनीय होता। हालांकि HanYang को स्वयं नहीं पता था कि वह क्या खरीद सकता है हेलियन जैसे प्रतिष्ठित परिवार के लिए, और वह अभी भी एक कॉलेज छात्र है जिसके पास अभी तक कोई स्थिर नौकरी नहीं है। उसके द्वारा खरीदा गया कोई भी उपहार महत्वहीन लग सकता है। मैं इसे खरीद लूंगा, ठीक है। इसके अलावा जल्द ही वे ही आपको उपहार देने लगेंगे। HeLianQing ने स्टीयरिंग व्हील पकड़ रखा था और अपने बगल में बैठे HanYang पर नजरें चुराते हुए कहा, थोड़ा सा मीठा बोलने वाला हो। HeLianQing ने उपहास किया और मुस्कुराया, आगे कुछ नहीं कहा।
जब HanYang की तुलना उस छोटे से गांव से की गई जहां वह पला बढ़ा था, तो उसने सोचा कि HeLianQing का तीन बेडरूम, लिविंग रूम और डाइनिंग रूम वाला घर पहले से ही शानदार था, लेकिन इस समय जब उसकी नज़र हेलियन के परिवार के घर पर पड़ी तो उसे पता चला कि यह न केवल अधिक खर्चीला है, बल्कि वास्तव में यह बहुत ज़्यादा खर्चीला है। चार मंजिला मध्यम आकार का विला इतना ऊंचा नहीं था, लेकिन यह एक विस्तृत क्षेत्र को कवर करने के लिए फैला हुआ था। प्रवेश द्वार से प्रवेश करते समय तुरंत एक फुटबॉल मैदान के आकार के विशाल प्रांगण द्वारा स्वागत किया गया। इसके अलावा इसके बगल में एक बगीचा, एक तालाब इत्यादि था। HeLianQing ने बताया कि आमतौर पर काम के कारण वह अपने अपार्टमेंट में रहते थे, इसलिए अब केवल उनके दादा, माता पिता और उनके नौकर ही परिवार के घर में रहते थे। निश्चित रूप से ऐसा नहीं हो सकता कि प्रत्येक व्यक्ति अपनी खुद की मंजिल पर रहता हो, है ना? HanYang ने अपनी कल्पना को उड़ान भरने दी। अपने परिवार के छोटे, एक मंजिला घर के बारे में सोचते हुए वह ये पंक्ति बोले बिना नहीं रह सका, जैसा कि अपेक्षित था, पूंजीपतियों की शैतानी प्रकृति से। आंगन में कार पार्क करने के बाद HeLianQing ने उपहारों के कुछ बैग निकाले, उन्हें पास इंतजार कर रहे एक नौकर को सौंप दिया और फिर HanYang को घर में ले आया। थोड़ी देर बाद घर में प्रवेश करने के बाद केवल कुछ नौकर ही आसपास थे और न तो HeLianQing के पिता और न ही मां घर पर थे। HeLianQing के आगमन को देखकर उन्होंने सम्मानपूर्वक उसका स्वागत किया, कोई अनावश्यक छोटी मोटी बातचीत नहीं की जिससे वह अत्यंत विशाल कमरा ठंडा दिखाई देने लगा। इसकी तुलना में HanYang ने अपने परिवार के बंगले को प्राथमिकता दी, भले ही वह छोटा और पुराना था, लेकिन उसमें गर्मजोशी, आराम और खुशी थी। लाओ येजी ने अपना भोजन समाप्त किया और उसके तुरंत बाद अपने अध्ययन के लिए चले गए, नौकर ने आदरपूर्वक उत्तर दिया। घर में हर कोई लाओ येजी की शतरंज खेलने के लिए दोपहर के भोजन के बाद ऊपर जाने की आदत के बारे में जानता था। HeLianQing ने जवाब में सिर हिलाया और फिर HanYang को तुरंत सितारों तक खींच लिया। निश्चित रूप से अध्ययन में दूसरी मंजिल पर उन्हें लाओ येजी मिला। लाओ येजी पर नजर डालते ही HanYang की मूल रूप से थोड़ी शिथिल नसें फिर से थोड़ी तनावपूर्ण हो गईं। उनसे पहले HeLianQing के दादा थे, एक व्यक्ति जो कभी व्यापार जगत में शीर्ष क्रम के नेता थे। अपने दादा की तुलना में जो आंगन में बैठकर बच्चों के साथ खेलते थे, यह आदमी बिल्कुल अलग था। दादाजी, HeLianQing ने शतरंज खेल रहे बूढ़े व्यक्ति को बुलाया। HanYang इस बात को लेकर अनिश्चित था कि उस आदमी को कैसे संबोधित किया जाए। उसने हेलियन लाओ येजी को बुलाने के लिए अपने होंठ हिलाए। वह HeLianQing के पीछे चला गया और फिर उसके पास खड़ा हो गया। लाओ येजी ने जवाब में कराहते हुए एमेन कहा, फिर भी उन्हें देखने के लिए अपना सिर नहीं उठाया, वैसे ही घूरते रहे जैसे शतरंज की बिसात पर सेट होने से पहले थे और अपनी अगली चाल पर विचार कर रहे थे। HeLianQing बूढ़े व्यक्ति की आदत का आदी लग रहा था, अब उसे परेशान नहीं कर रहा था। इसके बजाय वह HanYang को चाय की मेज पर अपने पास ले गया और चाय पीने लगा।
जब वह चाय बनाने के लिए बैठा था तो उसकी कमर और पीठ सीधी थी, उसकी शर्ट की आस्तीन उसकी हरकतों पर थोड़ी ऊपर उठ गई थी, जो कि पूरी तरह से प्राकृतिक और अप्रत्याशित थी, जिससे लालित्य और सुंदरता का आभास हो रहा था। फिर उसने एक कप चाय पी और उसे HanYang की ओर बढ़ाया, जिसने बदले में धन्यवाद कहा। कप को दोनों हाथों में पकड़कर HanYang ने धीरे से एक घूंट लिया। गर्म तरल ने उसके परेशान दिल को राहत दी। यह कोई समस्या नहीं है, लाओ येजी को शतरंज खेलते समय परेशान होना पसंद नहीं है। HeLianQing ने कुछ चाय पी। इसके अलावा कुछ यात्राओं के लिए वापस आने के बाद आपको इसकी आदत हो जाएगी। हान अध्याय छः। आखिरकार जब दोनों नीचे भोजन कक्ष में पहुंचे तो खाने की मेज बहुत पहले ही सज चुकी थी। लाओ येजी अपनी सीट पर थे, जबकि उनके बगल में एक अधेड़ उम्र का आदमी और एक सुंदर, प्रतिष्ठित दिखने वाली महिला बैठी थी। HanYang ने अनुमान लगाया कि वे HeLianQing के माता पिता रहे होंगे। निश्चित रूप से बिना किसी देरी के उसने HeLianQing को उन्हें पुकारते हुए सुना, पिताजी, माँ। HanYang उसके साथ साथ चला और जैसा कि लाओ एजी के साथ पहले हुआ था, वह अजीब आरक्षण की भावना के साथ फिर से वहां गया। ओह, तुम नीचे आ गए, आओ यहाँ बैठो, मो सुया ने उन्हें इशारा करते हुए कहा। उसकी नज़र HanYang के शरीर पर टिकी हुई थी। हालांकि उसकी नज़र किसी भी तरह से दुर्भावनापूर्ण नहीं थी, वह काफ़ी प्रसन्न मुस्कान के साथ थी। इसके बावजूद HanYang को अभी भी थोड़ा अजीब महसूस हो रहा था। ऐसा लगता था कि उसे लगा कि उस स्थान पर दिखाई देने पर उसकी चाहे जो भी स्थिति हो, ये सब एक मजाक के रूप में सामने आएगा। HeLianQing HanYang के साथ केवल आपसी परिचय के कार्य के लिए आगे बढ़े। अजीब लड़के ने आगे कहा, हेलो अंकल, हेलो आंटी, मैं HanYang हूँ। बैठिए, HeLianQing ने इशारा किया। चलो अब जल्दी करो और बैठो, इधर उधर खड़ा होना बंद करो, मोसुया ने मुस्कुराते हुए निर्देश दिया। जैसे ही मोसुया ने बात की, HanYang और HeLianQing दोनों ने सीट ले ली। HanYang, तुम्हें इतना घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि तुम और एक किंग शादी हो जाएगी, बस हमें अपना परिवार समझें, ठीक है। भले ही उसने ये शब्द कहे, HanYang ऐसा नहीं कर सका, वह केवल मुस्कुराहट बनाए रखने की पूरी कोशिश करने में सक्षम था। रात्रिभोज काफी शांतिपूर्ण था। अप्रत्याशित रूप से ये सिर्फ लाओ येजी ही नहीं था जो अपने पोते की एक आदमी से शादी को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान नहीं था। HeLianQing और मोसुया दोनों भी इस मामले से बेपरवाह थे। वे शादी की योजना के बारे में भी पूछ रहे थे। तो जियो यांग, क्या आप हेम्बी से भी तक आप दोनों विवाह का पंजीकरण कब कराने की योजना बना रहे हैं? मोसुया ने पूछताछ की। समलैंगिक विवाह अब कानूनी होने के साथ विवाह की कानूनी उम्र भी संशोधित की गई है। वह पहले से ही बीस का है और मैं अगले सप्ताह नागरिक मामलों के विभाग में जा रहा हूँ, HeLianQing ने कहा। उसने जो कहा उसे सुनकर HanYang के हाथ में चॉपस्टिक जम गई।